जहीं दोस्तों तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल गुरूड पर तो आज हम लोग स्पेसल टेस्ट नंबर थर्टीन करने वाले हैं इसके अंदर हम चैसो से लेकर साधी चैसो नंबर तक की क्यूसन्स डिसकस करेंगे तो आज का जो पहला क्यूसन है कि महानियावदी है उसका उलेक कोन से अनुचेद के अंदर आता है तो जो महानियावदी होते हैं उसका अनुचेद होता है चेहतर अनुचेद चेहतर के अंदर आते हैं महानियावदी और वरतमान जो भारत के महानियावदी है वो है केके गुपाल जी है यह वर्तमान में महान यावद्दी के पद पर इस्तित है ठीक है अगला क्यूसन है मुख्य चुनाव आयुक्त का कारीकाल कितना होता है तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है उसका कारीकाल होता है छे वर्स होता है मुख्य चुनाव आयुक्त का कारीकाल और 6 वर्स से लेकर 65 वर्स तक इनका कारिकाल चलता है और वरतमान में अगर पुछे मुख्य चुनाव आयुक्त तो ये है सुसील कुमार चंद्रा सुसील कुमार जो चंद्रा है ये है वरतमान मुख्य चुनाव आयुक्त अगला क्यूशन है इस्ताई सदन कौन सा होता है तो इस्ताई सदन जो होता है वो होता है राजे सबा राजे सबा को इस्ताई सदन कहते हैं और राजे सबा का अनुछेद है अनुछेद असी अनुछेद असी के अंदर है राजे सबा अगला क्यूसन है संचित निदी कौन से अनुछेद के अंदर आती है तो संचित जो निदी है वो अनुछेद 266 जो हता है इसके अंदर संचित निदी आती है संचित निदी आती है 266 अनुछेद के अंदर अगला क्योशन है नियुन्तम जो जन्द संक्या गनत्व है वो किस राजे के अंदर है तो नियुन्तम जन्द संक्या गनत्व है यह है अरुणाचल परदेश के अंदर अर्वनाचल परदेश के अंदर है नियूंतम जन्संक्या गनेत्व है अगला क्यूशन है GST कब लागू हुआ था यहनी जो वस्तु और सेवाकर है इसके जो हिंदी के अंदर जो फूल परम होता है वस्तु और सेवाकर वो कब लागू हुआ था एक जुलाई 2017 को और यह कौन से सविदान संसोदन के अंदर आता है तो यह आता है 101 जो सविदान संसोदन है 101 वा जो सविदान संसोदन है इसके अंदर GST को साम्मिल किया गया था अगला क्यूसन है उच न्याले के पास रिट जारी करने का अधिकार कौन से अनुचेद के अंदर है तो उच न्याले जो हाई कोट होता है इसके अंदर हाई कोट के अंदर रिट जारी करने का अधिकार है वो होता है 226 अनुचेद के अंदर अगला क्यूसन है वन्य जीव स्रक्षन अदिनियम किस वर्स का है तो वन्य जीव स्रक्षन अदिनियम है यह है 1902 का 1902 का है वन्य जीव स्रक्षन अदिनियम अगला क्यूसन है भूमद्य सागर का परवेश द्वार किसे कहते हैं तो भूमदे सागर का परवेश द्वार है ये कहते हैं जिब्राल्टर जलसंदी को जिब्राल्टर जलसंदी है इसको भूमदे सागर का परवेश द्वार कहते हैं अगला क्यूसन है आंसो का द्वार किस जलसंदी को कहते हैं तो आंसो का जो द्वार है वो कहते हैं बाब उल्मंदेव जो जलसंदी है बाब उल्मंदेव जलसंदी को आंसो का द्वार कहा जाता है अगला क्योशन है भारतिय वन सरेक्ष्टन रिपोर्ट कब परारम हुई थी तो भारतिय जो वन सरेक्ष्टन रिपोर्ट है ये कब से प प्रात्मिक रंग कौन से होते हैं तो इन में से प्रात्मिक रंग कौन सा होता है प्रात्मिक रंग होते हैं एक तो होता है लाल रंग और एक हरा रंग और एक होता है नीला रंग ये तिन्नों प्रात्मिक रंग होते हैं और इनको कहते हैं RGP यानि रेट ग्रीन और ब्लू अगला क्यूशन है रक्त कैंसर का पता लगाया जाता है तो रक्त कैंसर अगर किसी को होता है तो उसका पता लगाने के लिए कोबार्ट जो 60 है इसका परियोग क्या जाता है अगला क्यूसन है रबर के वलकिनी करण में किसका परियोग क्या जाता है तो रबर के वलकिनी करण के अंदर सल्फर का यानि एस का परियोग क्या दाता है सल्फर का परियोग होता है रबर के वलकिनी करण में अगला क्यूसन है आर बियाई का वर्तमान गुवर्नर कौन है तो RBI है जो Reserve Bank of India इसके वर्तमान गरवरनर है वो है सक्तिकांथ दास सक्तिकांथ दास है जो RBI के वर्तमान गवरनर है और RBI की सरव प्रतम इस्ताफना कब हुई थी तो ये हुई थी 1 अपरेल 1935 के अंदर मॉम्बई के अंदर इस्ताफना हुई थी RBI की RBI की स्थापना कापर हुई थी मुंबई के अंदर और कब एक अप्रियल 1935 के अंदर अगला क्यूसन है सोरी इसकी स्थापना कॉलकाता के अंदर हुई थी और कॉलकाता के अंदर इसकी स्थापना हुई थी और वर्तमान जो मुख्याले है ये मुंबई के अंदर है मुंबई के अंदर है मुख्याले वर्दमान में अगला क्यूसन है बारत में सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है यह बारत के अंदर अगर सुपर कंप्यूटर के जनक पूछे तो वो कौन है विजे बठकर बारत के अंदर है विजे बठकर सुपर कंप्यूटर के जनक और पह अब्दुलकफार खान जो थे अब्दुलकफार खान को सिमांत गांदी कहा जाता है अगला क्यूसन है बोम डिला दरा कहां पर इस्तित है तो बोम डिला दरा है वो किस राजी के अंदर है तो यह है अरुनाचल परदेश के अंदर अरुनासल परदेश के अंदर है बॉमडिला दरा अगला क्यूसन है अटल सुरंग किस राजी के अंदर है तो अटल सुरंग है वो कहां परिस्तित है तो यह है लदाक के अंदर वो लदाक वरतमान में क्या है के अंदर सासित परदेश है वरतमान में लदाक अगला क्यूसन है अमरित महुत्सों की इस बार कौन सी वर्सगाट है तो अमरित महुत्सों है इसकी वर्तमान में पिचेतरवी जो वर्सगाट है वो मनाई जा रही है अगला क्यूसन है आसियान का मुक्याले कहां पर है तो जो आसियान जो संग्टन है इसका मुक्याले है जकारता के अंदर और आसियान के अंदर कितने मिंबर आते हैं तो इसके अंदर आते हैं दस सदसे हैं वरतमान में और 2021 की जो बैठक थी यह हुई थी बुर्नेई के अंदर जो बुर्नेई है इसके अंदर इसकी बैठकोई थी 2021 की और इसका जो मुख्याले वो है जकार्था की अंदर इंडोनेशिया की राज़ता नहीं है जकार्था अगला क्योशन है सालमोनिला टाइफी से कौन सा रोग होता है तो जो सालमोनिला टाइफी है इसके कारण टाइफाइड जो रोग होता है यह हो जाता है सालमोनिला टाइफी के कारण और टाइफाइड का जो परिक्षण है यानि टाइफाइड की जाँच है उसे कहते हैं विडाल परिक्षण विडाल परिक्षण टाइफाइड के अंदर किया जता है ठीक है अगला क्यूस्टन है AFSBA यानि सहसतर बल विशे सदिकार किस राजे में लागू है तो जो AFSBA है यानि सहसतर बल विशे सदिकार जो आरमी को दिया जाता है तो यह किस राजे के अंदर है तो यह है नागा लेंड की अंदर अभी वर्तमान में चल रहा है और इसको पहली बार कब इस्तापित किया गया था ये किया गया था 1958 के अंदर पहली बार इस्तापित किया गया था विसेस अस्तर बल विसेस अधिकार अगला क्यूसन है राष्टी मानुआदिकार आयोग का अधिक्स वर्तमान में कोन है तो राष्टी जो मानुआदिकार आयोग है NHRC इसका जो वर्तमान अधिक्स है ये है अरुन कुमार मिस्रा जी है जो की राष्टे मानवा दिकार आयों के अधिक्स है अगला क्यूसन है लिपू लेक दरा कौन से राजे के अंदर है तो जो लिपू लेक दरा है ये है उत्राखंड के अंदर उत्राखंड के अंदर है किस के बाद आया था एकार केंगार के तार है अपातकाली हर्मौन किसे कहते हैं तो अपातकाली हर्मौन जो है वो होता है Adrenaline Hormone यहाँ अपातकाल के समय जो Hormone रिलीज होता है वो होता है Adrenaline Hormone अगला क्युशन है सबसे बड़ा दिन भारत में कब होता है तो भारत में सबसे बड़ा जो दिन है वो होता है 21 जून को 21 जून का उत्री गॉलार्द के अंदर सबसे बड़ा दिन होता है 21 जून और तभी भारत के अंदर उत्री को लार्द के अंदर है भारत तो इसके करण 21 जून को भारत के अंदर भी सबसे बड़ा दिन होता है अगला क्यूसन है राष्टी मत्दान दिवस कब मनाया जाता है तो जो राष्टी मद्दान दिवस है ये मनाया जाता है 25 जनवरी को 25 जनवरी को राष्टी मद्दान दिवस मनाया जाता है अगला क्यूसन है बादामी करांती किस से सम्मंदित है तो बादामी करांती थी जो मसालों से सम्मंदित थी बादामी करांती अगला क्यूसन है राष्ट्य महिला दिवस कब मनाया जाता है तो अंतराष्ट्य महिला दिवस है ये तो मनाया जाता है आठ मार्च को मनाया जाता है और जो राष्ट्य महिला दिवस है ये मनाया जाता है तेरा फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्य महिला दिवस अगला क्यूसन है रामसर सम्मेलन कब हुआ था तो रामसर सम्मेलन है यह हुआ था 1971 के अंदर और कब होता है 2 फरवरी 1971 के अंदर रामसर जो की इरान के अंदर इस्थीत है रामसर कहां पर है इरान के अंदर इस्थीत है और यहां पर रामसर सम्मेलन होता है दो फरवरी 1971 को अगला क्यूशन है विश्व स्वास्ते दिवस कम मनाया जाता है तो विश्व स्वास्ते दिवस है ये मनाया जाता है 7 अपरेल को जो 7 अपरेल है इसको मनाया जाता है विश्व स्वास्ते दिवस अगला क्यूशन है ओप्रेशन विजे में कौन सा राजय मुक्त वा था ओप्रेशन जो विजे है इसके अंदर जो गोवा है इसके अंदर ओप्रेशन विजे चलाया गया था पुर्ट गालियों को निकालने के लिए और ये कब चलाया गया था 271 के अंदर चलाए गया था Operation Vijay अगला क्यूशन है बुद्ध, धम और संग मिलकर क्या बनाते हैं तो बुद्ध, धम और संग है वो त्री रतन बनाते हैं यहाँ पर गिर रतन नहीं होगा यहाँ पर होगा त्री रतन त्री रतन का निर्माण करते हैं बुद्ध, धम और संग मिलकर बुद्ध, धम और संग त्री रतन का निर्माण करते हैं अगला क्यूशन है कौन सा संपरदाई बो धरम का नहीं है तो बो धरम का इन में से जो संपरदाई नहीं है वो है दिगंबर दिगंबर संपरदाई है किस से संबंदीता है यह है जेन धरम से संबंदीता है कौन दिगंबर जो संपरदाई है वो जेन धरम से संबंदीता है अगला क्यूशन है भारत में जो जेन धरम के संस्तापक है वो कौन थे तो बार्ट में जेंद्रम को जो सतापक थे, वो थे मावीर स्वामी, मावीर स्वामी ने जेंद्रम को बार्ट के अंदर सतापना की थी, अगला क्योशन है, शेर्षा द्वारा निरमित Grand Trunk Road बंजाब को किसके साथ जोड़ती है, तो सेर्षा के द्वारा बनाई थी पंजाब को जोड़ती थी अगला क्यूशन है किस मुगल सासक ने राजदानी आगरा से दिल्ली इस्तानांतरित की थी तो आगरा से दिल्ली जो राजदानी ले जाने वाले थे वो कौन थे? सहाजा सहाजा ने राजदनी आगरा से दिल्ली इस्तानांतित कीती पहले बार और आगरा से दिल्ली ले गया था सहाजा अगला क्यूशन है रामचरित मानस के लेकक तुलसी दास किसके दर्बार में कवी थे तो राम चरीत जो किस ने लिखी थी तुलसिदास जी ने लिखी थी और ये किस के दर्बार में थे तो ये थे अखबर के दर्बार में अखबर के दर्बार में थे कौन तुलसिदास जी थे और तुलसिदास जी ने कौन सा लिखक लिखा था तो इन्होंने लिखा था रामचरित मानस अगला क्यूसन है कौन सा किला अकबर ने नहीं बनवाया था तो आगरा का किला अकबर ने बनवाया लाहूर का किला बनवाया और इलाबाद का किला बनवाया लेकिन गौालियर का किला अकबर ने नहीं बनवाया अकबर और महारणा परताव के बीच में लड़ी गई थी और कब 18 जून 1576 के अंदर ये लड़ाई लड़ी गई थी और कहां पर हल्दी गाटी जो की राजस्तान के अंदर रिस्तित है हल्दी गाटी के अंदर 18 जून 1576 को ये लड़ाई लड़ी गई थी अगला क्योशन है नूर जहां का वास्तिक नाम क्या था तो जो नूर जहां थी इसका वास्तिक नाम था महरून निसा महरून निसा नाम था नूर जहां का वास्तिक नाम अगला क्योशन है भारत में सबसे उंचा पठार कौन सा है तो भारत के अंदर जो सबसे उंचा पठार है वो है लदाख का पठार है भारत के अंदर सबसे उंचा पठार है अगला कि उसने प्राइदिवी पे भारत की उस्तम प्रवत चोटी है तो प्राइदिवी पे भारत की सबसे उंची जो चोटी है वो है अनाईमुडी यानाई मुड़ी दक्षिन भारत की या परायदीप भारत की सबसे उंची चोटी है अनाई मुड़ी और इसकी उंचाई जो है वो कितनी है 2695 मिटर 2695 मिटर इसके उंसाई है और ये काँपर है पस्चिम घाट के अंदर इस्थित है पस्चिम जो घाट है इसके अंदर इस्थित है अनाई मुडी अगला क्यूसन है लोनी और चारी मर्दा का भारत में एक और नाम क्या है तो लोनी मर्दा या चारी मर्दा जिसे कहते हैं भारत में इसका एक नाम और है तो इसका दूसरा नाम है कलर मर्दा भी इसको ही कहा जाता है और इसका और नाम भी है जैसे रे है एक है इसका उसर नाम है एक होता है राकर नाम होता है और एक होता है धुर नाम होता है इसका और एक इसको कहते है करल और और नाम होता है चोपन तो इतने नाम इसके होते हैं किसके कलर मर्दा, लोनी मर्दा या चारी मर्दा की नाम होते है रहे मर्दा उसर मर्दा या राकर मर्दा या धूर मर्दा या करल मर्दा या चोपन मर्दा तो यह सारी इसके नाम है चारी मर्दा की नाम है लग लग नाम है और भारत के अंदर इसका दूसरा नाम है कलर मर्दा अगला क्यूसन है साइक्रोमिटर से क्या मापा जाता है तो जो साइक्रोमिटर है इससे मापा जाता है आधरता को मापा जाता है साइक्रोमिटर से अगला क्यूसन है भार्त का सबसे सुका भाग कौन सा है तो भारत का जो सबसे सुका भाग है यह है पस्चिमी राजस्तान यह राजस्तान के अंदर जो पस्चिमी राजस्तान है वो भारत का सबसे सुका भाग है और यहां पर है थार का मरुस्तल थार का मरुस्तल है वो कहां पर है पस्चिमी राजस्तान के अंदर है थार का मरुस्त इसी कार्ण से ये सबसे सुका है भारत का सबसे सुका भाग अगला क्यूसन है भारत की जलवायू कैसी है तो भारत की जलवायू है यह है मानसुनी जलवायू यह भारत की जल्वायू मानसुन ही है क्योंकि यहां पर रित्तु परिवर्तन के साथ ही कौन सी रित्तु परिवर्तन के साथ ही वायू की दिसा में भी परिवर्तन हो जाता है जिसके कार्णिया की जल्वायू परिवर्तन होती रहती है मानसुन के इसाब से तो ये थे अपने साड़ी से सो इंपोर्टेट क्यूसें साथ कम्प्रीट हो चुके हैं तो ये वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं हमें कमेंट सेक्षिन जुरूर बताएं और वीडियो को जदा से ज़्यादा सेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें और थे अवीडियो आपको करें